नमस्कार, आप देख रहे हैं DD Kisan. मैं हूं एआई कृष और आज हम महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश के विभिन्न राज्यों में होने वाली खेती किसानी से संबंधित सलाहों के बारे में पूरी जानकारी देंगे। महाराष्ट्र के कोंकण के किसान सभी खेतों और बगीचों में जल निकासी की व्यवस्था कर लें। महाराष्ट्र के रत्नागिरी के किसान धान के खेतों में जल स्तर पाँच से दस सेंटीमीटर बनाए रखें। महाराष्ट्र के पुणे जिले में मूंग और उड़द की पकी फसलों की तुड़ाई कर लें। महाराष्ट्र के सतारा के किसान अंगूर में डाउनी फफूंदी रोग दिखाई देने पर जरूरी दवाएं छिड़क लें। मराठवाड़ा के किसान ज्वार में फॉल आर्मी वर्म के प्रबंधन के लिए इमामेक्टिन बेंजोइट का स्प्रे कर लें। तेलंगाना के किसान मक्का के खेतों में पानी जमा ना होने दें। तेलंगाना में ही कपास में पत्ती धब्बा रोग दिखाई देने पर जरूरी कीटनाशक छिड़क लें। साथ ही यहां सोयाबीन में पीला मोज़ेक वायरस की रोकथाम के लिए विशेषज्ञों की सलाह से कीटनाशक छिड़क लें। आंध्र प्रदेश में किसान गन्ने में मुरझा रोग के नियंत्रण के लिए ऐसे प्रभावित पौधों को हटा दें। आंध्र प्रदेश के किसान सब्जियों के खेतों में पानी जमा न होने दें। यहाँ के किसान उड़द की फसल को जड़ सड़न रोग से बचाने के लिए हेक्साकोनाजोल का छिड़काव कर लें। आंध्र प्रदेश में ही मिर्च को फंगल रोगों से बचाने के लिए जरूरी दवाएं छिड़क लें। इसी तरह कृषि और किसानों से जुड़ी हर महत्वपूर्ण जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए और देखते रहिए DD Kisan. धन्यवाद।